मिस्टर अंगा मदोरिया को एक ऐसा केस बताई कि आप सरकार में रहे हो और आपने रेप की किसी आरोपी का डियनेटस करवाया हो मुझे बोलने दीजेगा जैसे आपने बीजेपी को शांती से बोलने दीआ गलत से इसके पहले कभी नी हुआ तो इसके मतला भी ना हो अब ह piano die एक बचच्ची की मारा करते हैं और दो महने से बच्ची की मान दोड़ती रही और पुलिस के का पे चूनी रहेकी कि समाजवादी कांपूर में हम यहीं मांग कि थी हम हमने की hypothetical कि टेस्ट होने चाहिए गलत आत्मी न फस जाए और सजा नजीर बने ऐसी सजा देनी चाहिए जो बच्ची सा तन्याय करें तो क्या गलत कह रहा हूं सरकार इनकी कानुपरस्ता इनकी और उसके बाद दोसी कौन समाजवादी पार्टी कि 2012 से वहां पे खुली थी चौकी तो क् मतलब पुलिस मिली जूलिए अपराद बढ़रा है कोई ठीक हरा था पुलिस पैसा लेती अंदर में इनके यह कह रहे थे इसके मतलब पुलिस विकी उद्पर देश के अंदर मैं बच्केयों को नहीं से बचा पारिया बलतका नहीं बचा पार रही है बरतकान नहीं सदार उसे सक्क सग्सगा में जाये उत्र-प्रदेश में जो हाल है जौनपूर में भी आज एकब अतकार गुआ है। उस बच्ची को जो भारती जन्ता-पाठी के किसी नेता की बच्ची तो आपको लगता है कि उत्तर प्रदेश में क्या महिलाएं सेफ हैं? आज की बात नहीं बता रही हो। जब यहां पर ग्रहमंत्री जी आये थे उन्होंने कहा था कि रात के बारा बजे उत्तर प्रदेश में महिलाएं सड़क पर गहने पहन के घूम सकती हैं तो आपको लगता है कि रात के बारा बुजे के महिलाएं यहां गहने पहन के घूम सकती हैं? लगातार रेक केसे की घटनाएं बढ़ती चली जा रही है और सरकार हाँ पे हाँ धरे बैठी हुई है कहां है आपका रोमियोस कॉइड? दोसी समाजवादी पार्टी अन्राग बदोरिया के सवाल है कि अगर उस पीडित परिवार को दो महीने तक भटकना पड़ा अपना F.I.R. लिखवाने के लिए इनसाफ के लिए और पोलिस चोकी अगर 2012 से 2014 तक चल रही है तो फिर सिस्टम क्या कर रहा है? शासन प्रशासन क्या कर रहा है? अगर अगर अन्राग बदोरिया इमानते हैं कि एक पीडित की मां को दो महीने दोड़ना पड़ा तो क्या समाजवाद थी उस पीडित की मां को 8-10 मेने बियर्डियस के बहाने और पर हम चाहे ती अपने आद्वी को बचाना चाहे ती है किसी तरह मामले को लिंगरान करना किसका है दो मैने से माँ दोड रही थी और आप उसको निहाई नी दिला पाई समाजवादी दोशी होगी अब आप बोड़ देखेर आप बोल रहे थे मैं नहीं गोलना था आप पुरा समाजवादी पार्टी क्या देख अरे वहां बढ़ाई आप कैसी पाते कर रहे हैं कि दो मैं लंबा से नी बो अनि है बोली उस्तर प्रदेश की पुछ नि कर पा रहे है और हम नहीं देख आप से अब कह दो कि हमारी पूलिस ना का रहा है हमारी प्लिस नहीं है कर दो जब दोशियों से कड़ी सजा मिले नजीर बने ऐसी सजा मिले इससे जादर क्या बोलूँ मैं नजीर बननी चाहिए क्या कारवाई हो रही है क्या इस वज़े से इस्तिती उत्पन्न हो गई है बर्जेश जी अब यह पुलिस की जाच आगे बढ़े तब समझ में आएगा पुलिस की जाच हो रही है अब यह कैसे मैं तर बिना जाच के नहीं कह सकता हूं कि किसी निर्दुवस्पर कारवाई ना जाच आगे बढ़ेगी तब समझ में आएगा सारा अभी जाच वास्काम लेट हुआ है इसमें कौन कह सकता है लेट नहीं हुआ है अब जाच हो रही है जाच के प्रणाम भी सामने आएंगे और लेकिर एक बात समझने की है उसकी बात दो महिने से दौर रही है एक आदमी क नाम ले रही है जाए ह। हम कैसे कह सकते हैं कोई नर्दोस है हम किस मुझे कह सकते हैं इस बात को कि नर्दोस पर कारवाई न की जाए नहीं पहले एक नावाली के साथ रेप हुआ है आप सोचे हूँकिक नानुस्तित है unterstüt क्या होगी उस मा की मनूस्तित है होगी जो अपनी बेटी के लिए इनसाफ चाहती है और उसको दो महीने लग गए एफाई आर लिखवाने में और उसे चौकी से ये कहकर भगा दिया जाता है कि चौकी तुम मेरे घर में चल रही है तुम क्या कर लोगे ये ये सिस्टम के लिए बहुत चिंता का विशा है और बहुत शर्मनाख विशे है इस मसले पर राजडीत करने के बाज़ा हमें लगता है कि सब को एक सुर में कहना चाहिए कि जिसने भी उस नावाली के साथ गलत किया है उसके खिलाब कड़ी कारवाई होनी चाहिए बहुत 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 शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुनने के लिए आप साथ